दोस्तों, ये भी जो वीडियो कॉलेज है, आज हम जिला भोजपुर आरा के बारे में बात करने वाले हैं। और यहाँ पे भोजपुर तो ज़िला और मुख्यालय आरा है, जैसा कि आप लोग अगर आरा के होंगे तो आप लोगों को पता होगा। तो अगर आप इस ज़िले के बारे में देखना चाहते हैं तब तो ठीक है, और नहीं तो आप किसी दूसरे ज़िले के बारे में देखना चाहते हो तो फिर से हमारे वीडियो का सेक्शन प्लेलिस्ट में चले जाइए और वहाँ पे आप हमारे आपके डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन सा कॉलेज है और नहीं कॉलेज है आप देख सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों का एग्ज़ाम अच्छा ही गया होगा। तो आइए, तो मैं कॉलेज शुरू करने से, कॉलेज लिस्ट के बारे में जानने से पहले, बताने से पहले एक और बात जान लेता, बता देना चाहता हूँ आप लोग कि अब तो बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम ख़त्म हो गया, तो अब हमारे चैनल पे किस टाइप का वीडियो आएगा। तो दोस्तों, अब हमारे चैनल पे जो वीडियो आएगा आरआरबी, एनटीपीसी और ग्रुप डी से रिलेटेड आएगा। तो अगर आप इसमें का फॉर्म भरे हैं तो आप यहाँ से लाभान्वित हो सकते हैं। तो अब यहाँ पे डेली तीन चार वीडियो आएगा, लेकिन एक डेडिकेटेड वीडियो होगा जिसमें हम डेली छः शिफ्ट का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन साइंस का और प्लस साइंस और प्लस का जनरल नॉलेज जो वन लाइनर क्वेश्चन होगा वो डिस्कस करेंगे। डेली लगभग अढ़ाई सौ क्वेश्चन के आसपास क्या होगा डिस्कस करेंगे और डेली ये दस पी एम पे आएगा दोस्तों, ये बात आप लोगों को ध्यान रखनी है। तो आइए हम लोग बिना लेट किए हुए आ, अपने मेन मोटो के तरफ में जो हम लोग जानने वाले थे दोस्तों, वो हम जानने वाले थे भोजपुर आरा डिस्ट्रिक्ट के बारे में कि हमारा जो भोजपुर आरा है इसमें कि कौन कौन सा कॉलेज है और कितना कॉलेज है, इसके बारे में हम जानना चाह रहे थे। तो आइए हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि सबसे पहले तो आपको एक से पाँच पॉइंट तक इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान में ध्यान रखना है कि एक से पाँच पॉइंट तक में आप पढ़ लीजिए और यहाँ पे ध्यान रखिए। और इस पर आपको कॉलेज में admission कैसे लेना है और किन किन बातों का ध्यान रखना है, इसके लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो आप लोगों के पास लेके आऊँगा। तो उसके लिए उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले आइए हम लोग बिना लेट किए हुए यहाँ पे बात करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम लोग आरा डिस्ट्रिक्ट में बात करें, सॉरी भोजपुर डिस्ट्रिक्ट में बात करें, तो एक कॉलेज जो है वो वीर कुंवर यूनिवर्सिटी के अंदर डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन में ही चलता है, यानी कि उसी का है, यूनिवर्सिटी कैंपस में ही चलता है, जो कि वीर कुंवर यूनिवर्सिटी खुद ही है वो, और ये गवर्नमेंट है। तो ये आरा में अगर बात करें तो एक गवर्नमेंट कॉलेज है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद और ज़्यादा वहाँ पे कॉलेज है जो कि आप स्क्रीनशॉट एक बार ले लीजिए और वहाँ पे मिलाते रहिएगा, ठीक है। जैसे कि ताराकेश्वर नारायण कॉलेज, ट्रिंडा ट्रिंडेंट कॉलेज, माँ Aryan Devi BEd college, Tapeshwar Singh BEd college, ठीक है, माता मंझौरा, ठीक है। ये सब आप देख लीजिए, एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं इसको हटा देता हूँ। और फिर यहाँ पे सात से दस तक आप ले लीजिए एक बार स्क्रीनशॉट और पढ़ लीजिए कि ये आपके डिस्ट्रिक्ट में कॉलेज है। तो ये इतना ही नहीं और है, अभी दो और है, ठीक है। तो ये इतना बात आपको क्या करना है, ध्यान रखना है, ठीक है। ये इस बात यहाँ पे आप जैसे मौलाना मजरुल हक अरबी फारसी यूनिवर्सिटी जब देख रहे हैं तो इसके बारे में आपको लगता है कि यहाँ पे उर्दू और पर्शियन में पढ़ाई होती होगी, लेकिन ऐसा नहीं है, बस ये यूनिवर्सिटी का नाम है।
और यहाँ पे जब आप इस यूनिवर्सिटी से आपका अगर कॉलेज रजिस्टर्ड है तो आपको हिंदी और इंग्लिश मीडियम में ही एग्ज़ाम देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कुछ और मीडियम आपको फॉलो होगा। तो ये था दोस्तों आरा डिस्ट्रिक्ट में जितना भी आरा सॉरी भोजपुर आरा में जितना भी कॉलेज है उसका यहाँ पे था। तो आप अपने घर के नज़दीक में एड्रेस देख के या फिर आप अपने कन्वीनियंस के हिसाब से admission ले सकते हैं। आपको admission लेने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना है, इसके लिए मैं एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। इस बात का आपको ख्याल रखना है कि उस वीडियो को ज़रूर से देखिएगा कि आपको admission <coughs> सॉरी admission लेने से पहले यानी कि जब आपको कॉलेज चॉइस जब फिल करना है तो उसके पहले आपको कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना है, तो उसके लिए मैं आपके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मैं मिलता हूं किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट के BED COLLEGE के साथ। तो ये बात।